स्योहारा में मीट विक्रेताओं में उस वक्त हड़कम मच गया जब खादेव विभाग की टीम ने मीट मार्केट में छापेमारी शुरू कर दी छापेमारी के दोरान फूर्ड इस्पेक्टर रामवीर सिंग ने अन्यमिताय बरतने पर मीट की आधा दरजन से अधिक दुकान नहीं कराए गए तो विभाग ने कारेवाई करते हुए मानकों को ताक पर रखकर मीट बेचने वाले व्यापारियों की दुकाने सीज कर दी मीट विक्रेताओं की माने तो उन्होंने लाइसंस के लिए एपलाई कर रखा है लेकिन अभी तक उनके लाइसंस नहीं बन पाए नभील क्या मामला जो तुकाने सीलो रही है अब पहले इनुने का आपक प्लाई करें और अप्लाइम ने घर पालिक हमें लगए नहीं है तो फिर दा फॉर ये कि भी तक कुछ अहीं नहीं बन शाल कर लिए अब आपने कि लिएकिन का पहले कि लिए हो अब हैँ तक पर रु उधर फोर्ड इंस्पेक्टर राम बिर सिंग ने बताया कि मानकों के विप्रीत मीड बेचने वाले व्यापारियों को पहरे नोटिस जारी किये गए लेकिन जब उसके बाद भी मानक पूरे नहीं किये गए तो बिना लाइसन चल रही मीड के दुकानों को सील कर दिया गया सिहारा से नजम सेदिकी की रिपोर्ट लेकि आप अपने आप कुएम बंद करें जब तक आप अपनी डुकान बंद करें और आपि रज्टन करें लेकितुन नहीं कि इसमें इसमें जो है कितनी डुकाने आपने सील की और दुकाने, उनमें आपने क्या देखा, आने मत्ताय कुछ पाई गई है, आको क्या कारण आसील करनेगा, तफ़ाई नेमों को फलन नहीं किया जा रहा था, और उनके पाई लाइसमस नहीं किया,